नमस्कार दोस्तों, आप सब कैसे हैं? आई होप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। तो चलिए दोस्तों, आ गया है बिल्कुल यूनिक तरीके से स्वीट डिश का रेसिपी, जिसको मुंह में जाते ही घुल जाने वाली है और स्वादिष्ट तो इतना है दोस्तों कि आप लोग हैरान रह जाएंगे इस रेसिपी को बना करके। तो एक बार ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस तरह से रेसिपी बहुत ही ज़्यादा यूनिक है और बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है दोस्तों। तो एकदम परफेक्ट बनेगी ये रेसिपी। तो इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा, बच्चे बूढ़े सभी लोग पसंद करेंगे। गेस्ट के आने पर, मेहमान के आने पर अगर बनाएंगे तो तारीफ़ का तारीफ़ ही होगा दोस्तों। मैं सच में बता रही हूँ, इतना लजीज स्वाद है इसका कि आप लोग खाते ही रह जाएंगे। एक बार बनाने के बाद आपका चस्का लग जाएगा कि बार-बार बनाएं इसी तरह से। कितना इजी था और कितना हेल्दी था और टेस्टी था। तो एक बार ट्राई कीजिएगा तो आपको बार-बार बनाने का मन करेगा। और एक एक आइडिया को फॉलो कीजिएगा दोस्तों। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए मैं चलती हूँ अब बनाने। पहले एक कढ़ाई बैठाना है चूल्हा पे, गरम हो जाएगा। उसके बाद थोड़ा सा घी डाल करके dry fruits भून लेना है, जिसमें है काजू और बड़ा बादाम, थोड़ा सा है, ज़्यादा नहीं। अब इसको बढ़िया सा क्रिस्पी भून लेने के बाद में इसको अलग बर्तन में निकाल लेना है। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब वाला बटन ज़रूर दबाइए, बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिए। अब इसी में भून लेना है किशमिश। किशमिश को भी बढ़िया से भून लेना है। बढ़िया सा पक जाएगा तो इसका कलर भी चेंज हो जाता है, इसका लुक भी अलग लगने लगता है दोस्तों। देखिए किस तरह से। अब इसको भी निकाल लेना है। इसको निकाल लेने के बाद में फिर अगला प्रोसेस पे चलिए दोस्तों। इसमें डालना है खाने वाला बड़ा चम, खाने वाला जो चम्मच है, ज़्यादा छोटा साइज का नहीं है, मीडियम है, उससे एक चम्मच देसी घी। देसी घी है, घर का घी है। अब इसमें डालना है एक छोटा बाउल से हाफ बाउल सूजी। आप किसी भी बर्तन का या कटोरी का, कप का माप बनाइएगा, उसी कटोरी से सारा सामग्री इसमें पड़ेगा दोस्तों। तो एक एक पॉइंट को फॉलो कीजिए। एक बाउल छोटा सा है, उसमें से हाफ बाउल सूजी, सूजी हल्का भुना जाएगा। उसके बाद डालना है हाफ बाउल बेसन। अब इन दोनों को बढ़िया सा पकाना है, मीडियम टू लो रख के फ्लेम को बढ़िया सा भूनना होगा, जिससे इसको भूनते भूनते घी अलग हो जाएगा, घी बिल्कुल छोड़ देगा दोस्तों इसको भूनते भूनते। तो समझ जाइएगा परफेक्ट भुना गया है।
हाई फ्लेम पे ना भुनिएगा, कलर चेंज हो जाएगा। इसको मीडियम टू लो पे भूनना है, कलर भी चेंज नहीं होना चाहिए और इसको पक भी जाना चाहिए बहुत बढ़िया, इस बात को ध्यान दीजिएगा। तो बढ़िया सा पक जाने के बाद में घी छोड़ने लगेगा और देखिए इस तरह से गीला गीला सा होने लगा, घी छोड़ने लगा अलग, तो समझ जाइए अब बढ़िया सा भुना गया है। इस तरह से इसका कलर भी हो गया है दोस्तों और करछी से उठाने पर हल्का लगता है। जब बढ़िया भुना जाएगा तो हल्का लगने लगेगा। तब इसमें डालना है एक गिलास दूध, जिसका माप है 300 ग्राम। 300 ग्राम दूध डालना है दोस्तों। तो इसको तीन पचहत्तर ग्राम के आसपास बेसन था, पचहत्तर ग्राम आसपास सूजी था, 100 ग्राम से कम कम ही था दोस्तों, दोनों बराबर बराबर मात्रा में था। अब इसमें 300 ग्राम दूध पड़ा है। 300 ग्राम दूध डाल देने के बाद में इसको चूल्हा को बंद रख के दूध डालिएगा और फिर इसे कंटिन्यू मीडियम टू लो पर पकाइएगा। तो इस तरह से गाढ़ा गाढ़ा सा पकने लगेगा, गाढ़ा गाढ़ा सा पकने लगेगा। उसके बाद ये देखिए इस तरह से बबल्स छूटने लगता है दोस्तों और इस तरह से फिर इसे ड्राई कर लेना है, ज़्यादा पतला नहीं रखना है। अब ये बढ़िया सा पक जाएगा, थोड़ा ठीक हो जाएगा, तब इसमें पड़ेगा चीनी। चीनी शाइनिंग आने के लिए इसको पका करके ही डालिएगा। इसको पकाने के बाद में चीनी डालिएगा तो शाइनिंग बहुत बढ़िया आता है दोस्तों, एकदम से शाइनिंग आएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी दिखेगा। तो इसलिए चीनी लास्ट में डालना है। इसको बढ़िया सा पक के ठीक हो जाएगा। उसके बाद चीनी डालना है। वीडियो पे बने रहिएगा, एक एक पॉइंट को फॉलो ज़रूर कीजिएगा। देखिए अब डालना है चीनी इसमें 200 ग्राम। 200 ग्राम चीनी है दोस्तों, उसी कटोरी से माप है। तो हाफ हाफ कटोर, हाफ मतलब बाउल, हाफ हाफ बाउल था बेसन और सूजी, और एक बाउल चीनी है उसी बाउल से, और 300 ग्राम दूध। तो देखिए अब इस चीनी को पकते पकते शाइनिंग आने लगा है। बढ़िया सा इसको पकना चाहिए। बढ़िया पक जाने के बाद में बिल्कुल सा ये भी ठीक हो जाएगा। तब अगला प्रोसेस पे बताऊंगी कि अब इसमें जो खास सामग्री है वो क्या है और कैसे पड़ेगा। तो वीडियो पे ज़रूर बने रहिएगा, बीच में नहीं छोड़िएगा दोस्तों, नहीं तो ये बढ़िया रेसिपी आप लोग हाथ से छोड़ देंगे। एक बार इसका फुल वीडियो देख लेने पर ये आइडिया से अगर आप लोग बनाएं तो बहुत ज़्यादा टेस्टी ये रेसिपी बनेगा और आप लोग को पसंद आएगा, मैं गारंटी ले रही हूँ, सभी लोग पसंद करेंगे, बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। तो देखिए इस तरह से एकदम से गाढ़ा गाढ़ा घी के तरह ठीक हो गया है।
चूल्हा बंद करके अब साइड में रखना है, तब तक के लिए घोल तैयार करना है। 100 ग्राम दूध में एक चम्मच खाने वाला चम्मच से कस्टर्ड पाउडर और थोड़ा सा फूड कलर, इसको बढ़िया सा घोल तैयार कर लेने के बाद में इसमें फिर फ्लेवर के लिए एक सामग्री और पड़ेगा, वीडियो पे बने रहिए आप लोग। अब इसमें डालना है वनीला एसेंस। वनीला एसेंस है दोस्तों, इसको दो से तीन बूंद डालना है फ्लेवर के लिए, बढ़िया सा फ्लेवर आएगा। अगर आपके पास वनीला एसेंस नहीं होगा तो आप लोग इसके जगह इलायची पाउडर डाल सकते हैं, लेकिन मैं थोड़ा वनीला फ्लेवर बना रही हूँ इसलिए वनीला एसेंस डाली हूँ। अब इसको बढ़िया से चूल्हा बंद रखते हुए इस कस्टर्ड घोल को डाल करके और इस तरह से मिक्स करना है। मिक्स करते करते बढ़िया सा घोल गाढ़ा गाढ़ा सा हो जाएगा दोस्तों, जिसमें गांठ गुठली नहीं होना चाहिए और एकदम से परफेक्ट घोल हो जाएगा। तब चूल्हा को फिर जलाना होगा। अभी चूल्हा बंद ही रखना है। चूल्हा बंद रख के इसे एक मिनट तक बढ़िया से आराम से घोल लेना है। देखिए इस तरह से हो गया है तैयार, नहीं इसमें गांठ गुठलियाँ हैं और एकदम से परफेक्ट घोल तैयार हो गया है कस्टर्ड का। तो अब इसको पकाना होगा दो से तीन मिनट। इसके लिए चूल्हा को ऑन कर लेना है। चूल्हा ऑन कर लेने के बाद में फिर इसे मीडियम टू लो पर ही पकाना है दो से तीन मिनट। ज़्यादा हाई नहीं, पेंदी में चिपकने लगेगा, कस्टर्ड है तो इसको मीडियम टू लो पर ही बढ़िया सा पका लेना है। दो से तीन मिनट पक जाने के बाद में अगला प्रोसेस बताऊंगी। कंटिन्यू इसे पहले चलाते रहना है दोस्तों, जिसे पेंदी में चिपके नहीं, जले नहीं, इसलिए देखिए कंटिन्यू चलाते चलाते इस तरह से पक गया है। अब इसमें डालना है dry fruits. बड़ा वाला बादाम भी मैं छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर ली हूँ और इसको काजू भी कट किया हुआ है, किशमिश साबुत है। अब इन सब dry fruits डाल करके और फिर से इसको मिक्स कर लेना है। फिर से पकाना है एक मिनट तक, जिससे बढ़िया सा dry fruits भी पक जाएगा। तो इस तरह से इसे dry fruits को डालने के बाद में कंटिन्यू चला करके एक मिनट पका लेना है। एक मिनट पक जाने के बाद में फिर इसे कैसे इस सेट करना है, क्या करना है, वीडियो पे बने रहिएगा। ये ऐसा वीडियो है दोस्तों कि बीच में छोड़ने पर ये रेसिपी आप लोग नहीं बना पाएंगे। अब चूल्हा बंद करके उतार लेना है, इसे छोड़ देना है एक मिनट तक। थोड़ा सा भाप ख़त्म होने तक इसे छोड़ना है। जब बढ़िया सा भाप हट जाएगा, गर्माहट हट जाएगा, हल्का हल्का जब गर्म रहेगा, जिसे हाथ इसमें सहे, हाथ डालने पर ज़्यादा जले नहीं, उस तरह से इसको ठंडा करना है। ज़्यादा बिल्कुल ठंडा ना कीजिएगा।
तो देखिए दोस्तों, इसके लिए अब लेना है एक बड़ा बाउल। अब इस बाउल में हल्का सा घी ग्रीस मैं करी हूँ। तो इस घी को ग्रीस कर देने के बाद में इसमें अब सारा ये डो सेट कर देना है। बड़े चम्मच से इसको सारा डो को एक जगह इस बाउल में निकाल लेना है। निकाल लेने के बाद में फिर हाथ से हल्का सा घी लगा करके और इस तरह से इसको सेट करना है। देखिए अब हाथ में ज़्यादा गर्म नहीं लग रहा है, इसलिए मैं बोली थी एक मिनट तक ठंडा करने। अब इसको हाथ से बढ़िया सेट हो गया है दोस्तों। अब इसको ढक्कन ऊपर से रख के छोड़ दीजिए दो से तीन मिनट, जिसे बढ़िया सा सेट हो जाए। तब इसको pudding को मैं निकालूंगी। ये है suji custard pudding, जिसको आप लोग बनाने का इजी तरीका मैं समझाई हूँ और आप लोग बना पाएँ, इसलिए इजी तरीका है, कोई ताम झाम वाला रेसिपी नहीं है और स्वादिष्ट तो इतना ज़्यादा है दोस्तों कि मत पूछिए। आप लोग बना करके देखिए, बहुत ज़्यादा टेस्टी बना है। तो देखिए इसको अब इस तरह से एक प्लेट रख के और बाउल को पलट लेना है। पलट लेने के बाद में देखिए कितना बढ़िया इसका लुक बन गया, बहुत ज़्यादा टेस्टी भी है दोस्तों। देखिए कितना खास लग रहा है, कितना शाइनिंग इसमें है दोस्तों, और इतना मतलब टेस्ट इसका खास लगेगा कि आप लोग बना करके हैरान हो जाएंगे कि वाह कितना टेस्टी ये रेसिपी है। गेस्ट तो तारीफ़ किए बिना नहीं जाएंगे दोस्तों। तो अब ऊपर से थोड़ा सजावट के लिए डालना है Harshit syrup. Harshit syrup Flipkart पे आसानी से मिल जाता है। इसका लिंक अगर चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बताऊंगी। एक, एक कमेंट कीजिएगा कि Harshit syrup मैं कहाँ से ख़रीदी हूँ, तो उसका लिंक मैं डालूँगी। तो अब ऊपर से थोड़ा सा चॉकलेटी फ्लेवर वाला चॉकलेट डालना है जो केक पर पड़ता है। बच्चे इस Harshit syrup और चॉकलेटी फ्लेवर का चॉकलेट से ज़्यादा खुश होकर खाएंगे, इसलिए मैं लगा रही हूँ। अगर आपके पास ये दो सामान नहीं होगा दोस्तों, Harshit syrup और चॉकलेट, तो आप इसके जगह dry fruits ऊपर से भी थोड़ा सा लगा सकते हैं। थोड़ा सा dry fruits छोटे छोटे पीसेज में गार्निश कर लीजिएगा। तो देखिए अब इसको मैं काट करके दिखा रही हूँ कितना ये लचीला बना है। वाह, बहुत ज़्यादा लचीला है दोस्तों, इतना ज़्यादा टेस्टी है कि अगर ये आप दो तीन घंटा के लिए भी रख कर खाएँगे फिर भी बहुत ज़्यादा लचीला रहेगा, सॉफ्ट रहेगा और टेस्टी तो बहुत ज़्यादा रहेगा। तो इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा आप लोग, बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है दोस्तों, कोई इसमें हानिकारक सामान नहीं है। और ऐसे भी सूजी, बेसन जो कुछ है, दूध है, सारा हेल्दी सामान है। तो इस हेल्दी सामान के साथ हेल्दी रेसिपी को ट्राई कीजिए और इतना लजीज स्वाद वाला रेसिपी एक बार ज़रूर बनाइए, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। अगर हमारी वीडियो पसंद आती होगी तो एक लाइक एक कमेंट कीजिएगा। अगर इंस्टाग्राम फेसबुक पेज पे वीडियो देखते होंगे दोस्तों तो आप लोग फॉलो कीजिएगा और इस तरह से परफेक्ट रेसिपी बनाइए। हमारा चैनल को सपोर्ट सब्सक्राइब करके चैनल पे एक बार ज़रूर जाइएगा। तरह तरह की रेसिपी हर एक दिन जाता है, तो रोज़ के रेसिपी देखने के लिए हमारा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए और वीडियो पसंद आने पर एक लाइक एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा। हम फिर मिलेंगे नई नई रेसिपी के साथ अगले दिन। तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।